हेलो अच्छों और हम लोग एलेक्ट्रो स्ट्राटेक्स यूरिट वन में पोटेंशियल पढ़ रहे थे और पोटेंशियल के बाद हमने पढ़ा एकवी पोटेंशियल सर्फेस क्या पढ़ा एकवी पोटेंशियल सर्फेस और उसके बाद हमने देखा कि एकवी पोटेंशियल सर्फेस का क्या प्रोपर्टी है इक्वी पोटेंचुल सर्फेस मतलब हर एक प Tommy पर पोटेंचुल सेम होता इसको इक्वी पोटेंचिल सर्फेस को हर एक पिक्टेंचिल स सेम अब तोपिक खर इफह बड़ा कॉंप्लेंच्व टॉपिक है हमारे इनुट 1 में एक बहुत कंप्लेक्स जिसकों hard topic बोल सकते हैं बड़ा आसानी से लोगों को समझ में यह नहीं आता है ठिक है और इस topic का नाम है electric potential energy या इसी को बोलते है इतना आसान नहीं कि आप समझ जाएं ठिक है तो बिलकुल आप सांती तरीके से बिलकुल माइंड को आप किलियर किजिए और देखिए ध्यान दिजिए अगा आपको समझ में यागा है सबसे complex topic है इस unit 1 का electrostatics का ध्यान दिजिएगा देखिए कहता कि electric potential energy क्या है what is electric potential energy ठीक है जैक बोर्ड में इसे objective question पुछते हैं डारेक पुछता है कि system of two charge के लिए electric potential energy कितना होता फॉर्मुला पुछता है या कभी-कभी फॉर्मुला चोटे से फॉर्मुला में उसमें numerical set करते है चोटा एक objective question के लिए ठीक है तो ध्यान दिजिएग है छोटो यह define होता है define होता है system of two charges के लिए system of two charges के लिए सुनिए यह किसके लिए define होगा system of two charges के लिए एक single charge के लिए electric potential energy defined नहीं है एक single charge के लिए electric potential energy defined नहीं है तो जब भी आपको पूछे electric potential energy तो यह single charge के लिए define नहीं है यह system of charges के लिए define है system of charges के लिए यह तो कम से कम दो चार्ज जरूर होना चाहिए तीन चार्ज हो जाए चार चार्ज हो जाए पांच चार्ज हो जाए बहुँ सारा चार्ज हो जाए तो डिफाइन होगा लेकिन single charge अगर single charge है उसके लिए electric potential energy डिफाइन नहीं है डिफ्रेशन क्या कहता सुरिए जहां से क्या कहता था amount of burden क्यों वर्ड़न हमने आपको 11 class से आप पढ़ते आ रहे हैं कि जब भी energy की बात करते हैं हम वर्ड़न करते हैं अगर कहीं भी energy find करना उनको किसी point पर यहाँ energy find करना इस point पर उनको एनर्जी द कि यहाँ पर कितना वर्ड़न करते हैं हमको एक्सटर्न एजेंट दोवारे जितना वर्ड़न होता है यही वर्ड़न उस point का energy कहलाता है मतलब यहाँ पर एकर एनर्जी निकालना चोटू तो हमको यह देखना पड़ेगा कि यहाँ पर work done कितना हुआ है जितना वर्ड़न हो होगा उतना ही energy होगा हम बात कर रहा है क्या electric potential energy क्या क्या कहता है the amount of work done देखे हमने कायरे किया the amount of work done in bringing लाने में किसको आमने system of charge हाँ एक चार्ज को नहीं system of charge को लाने में कहा से लाने में from infinity to a point infinity से system of charge को system of charge को infinity से किसी particular point तक system of charge को मतलब 2 charge हो सकता है तीन चार्ज हो सकता है 4 charge हो सकता है बहुत सारा charge हो सकता है उसको infinity से किसी particular point तक लाने में जो work done किया जाता है जो external legend घवारे यही work done इस point के लिए जहां तक लेकर हैं उस point के लिए क्या हो है कि дан और पॉइंट के लिए एफिट एकर इलक्तर बढेंटी थ एक घ्गै अटिक अटेर कि अटेर्ट आझे इफंग। बढेंटर प्नेंटी च टेखेंट कि प्रॉद्च अटीक, किसके लिए define है system of charges के लिए define है single charge के लिए define नहीं है ठीक है system of charges ठीक है system of charges not for not for single charge not for single charge अगर तुमको को पूछे एक charge Q या Q1 यहां से R distance पर हमको potential energy निकालिए एक charge Q1 और इस Q1 से R distance पर हमको कहेगा electric potential energy बताइए इस Q1 के कारण कितना electric potential energy Q1 के कारण कितना electric potential energy यह नई define है अचा अब देखिए छोटू क्या होता है यह definition इसको आप लिखेगा not किजिएगा इसको मिटाते हैं ठीक है सबसे important बात क्या है छोटू कि electric potential energy is defined only for system of charges not for single charge एक charge के लिए defined नहीं है ठीक है अचा इसको मिटाते हैं सुनिएगा यह definition हुए इसका अचा तो चोटू आप 11 से पढ़े है कि कोई भी potential energy चावो gravitational potential energy हो चावो electric potential energy हो कोई भी potential energy potential energy defined नहीं है potential energy defined है कैसे change in potential energy potential energy defined नहीं होता क्या define होता है change in potential energy energy में कितना change हुआ कितना change आया final potential energy minus initial potential energy इस तरके define होता है change in potential energy defined है किसी potential energy किसी पॉइंट के लिए डिफाइन नहीं है सुनिए देखिए आद ध्यान दिजिए रहा कहता क्या है potential energy defined क्या potential energy defined कैसे potential energy defined है change in change in potential energy इस तरह defined है यह सिर्फ defined नहीं है यह defined नहीं है सिर्फ potential energy defined नहीं है change in potential energy defined है कैसे define है कि final minus initial potential energy final minus potential energy initial U मतलब potential energy यहाँ पर हम लोग पढ़ रहा है electric potential energy तो final on is initial और यह होता है work done by work done by minus negative work done of conservative force negative work done हो क्या conservative force मतलब conservative force द्वारा जितना work done होगा conservative force द्वारा conservative force द्वारा conservative force द्वारा conservative force द्वारा conservative force यहाँ कौन है electric force conservative force कौन है electric force conservative force है वैस conservative force क्या है जो path पर depend नहीं करता है सिर्क initial and final position पर depend करता है सुनिए तो work done by conservative force जो conservative force द्वारा जो work done होगा conservative force मतलब electric force यहाँ पर electric force को द्वारा जो work done होगा उसको negative लगा देंगे, वही क्या लगा लगा, change in potential energy, और change in potential energy क्या लखेंगे, बोलो, you, ठीक है, आप सुमिए, देखे, या इसी को क्या लखता है, change in potential energy को कैसे लख सकते है, positive word done by external agent, या external force, अगर हम conservative force लख चलेगे, तो क्या लखेंगे, negative, और अगर external force लख चलेगे, क्या change in potential energy को क्या बोल सकते है, change in potential energy क्या बोल सकते है, plus work done by external force, external force द्वारा जितना work done होगा, positive sign के साथ, उसी हम क्या बोलेगे, change in potential energy, वैसे potential energy defined नहीं है, change in potential energy defined है, potential energy single charge के लिए define नहीं है, system of charges के लिए define है, ठीक है, आप देखे, तुमको क्या पुछता है, इसम छोटू, डेरिवेशन कैसे आता है, डेरिवेशन कैसे आता है, सुनिएगा, क्या लिखे रहेगा, कि डेराइव, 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 एक्सप्रेशन आफ, एलेक्रिक, पोटेंशियल, एनर्जी, द्यूटू, सिस्ट्रम आफ, तुचार्जेस, देखे, डेराइव, एक्सप्रेशन, अब फॉर्मुला निकालिए, किसका फॉर्मुला निकालिए, एलेक्रिक, पोटेंशियल, एनर्जी का फॉर्मुला निकालिए, एलेक्रिक, पोटेंशियल, एनर्जी का फॉर्मुला निकालिए, एलेक्रिक, पोटें हमने एक सिंगल चार्ज को हमने यहां रख दिया एक सिंपल में यहां रख दिया इस पॉइंट पर तो हम यह मान के चलेंगे कि क्यों चार्ज को रखने में हमको करना पड़ा को कितना है जीरो यहां से आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है यहां से आर डिस्टेंस पर पॉइंट माल यजर पी है तो देखो चोटू, अब यहाँ पर वर्डन अगर 0 निकला है, तो potential energy तो define नहीं होगा, यहाँ पर बताईए potential energy कितना होगा, 0, जब वर्डन हुआ नहीं, तो potential energy कितना होगा, 0, क्योंकि potential energy क्या होता है, जो वर्डन होता है, अब वर्डन हुआ नहीं, तो potential energy कितना होगा, 0 हम क्या करेंगे हम क्या करें है final position का तरह बड़ेंके तो दूसरा ही रख दो मिले जब जरुको जरुए जब अब चार्ज लिए और को सब्क्स ड़र दिया तो यहां पर ठाऴर चार्ज गितना हो जरुए झीज़िगा जरुए 0 यहां बज़ा 0 तो बता हो final potential भी कितना होगा 0 होगा लेकिन हमको वर्गण करना पड़ेगा न क्योंकि क्याता क्या है जो infinity से लाने में जो वर्गण करना पड़ता है यही work.. τον potential energy आर्जी भाता है तो हमने क्या किया हूँ आङे तब ही तुसकोса potency energy बोलेंगे जब work done आएगा तो उसे हम potential energy बोलेंगे अभ work done members of case में 0 है इसको आमके दिया work done कितना जीरो लगाया हमको रख तो चाहिए वर्क मिलेगा तभी तो प्रोटेंचिल एरजी मिलेगा अगर work मिलेगा work हमको मिला अगर मेरे पास work done आ गया तो उसी के न हम potential energy बोलेंगे तो कैसे हम work करें यहां रखेंगे फिर भी work 0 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 तो हम क्या करेंगे एक बहुत ब पर पर इसका नहीं हम क्या रूत ला रहा हैं तो यहां यहां पर लेखना करें गया को है आभ को वर्क करने जा रहा है है हम आर्पिनिटि और ला रहा है यहां देखो तो बहुत बड़ा काम होगा ना तो वर्क तो मिलेगा अब सुनिए हम ला रहा किसको बोलो Q2 चार्ज को ला रहा है कहां से ला रहा है इंफिनिटी से ला रहा है तो बताओ छोटू यहां से यहां लाने में इसको कितना वर्डन करना पड़ा बोलो W2, कितना वर्गन करना पड़ा, W2 ना, सुरिए, अब देखो छोटू, समझिएगा, देखो, तो हम क्या कहता है, हमको निकालना क्या है, Electric Potential Energy, तो हम क्या करेंगे, Electric Potential Energy कैसे डिफान होता है, Final Minus Initial, हम क्या करेंगे, Potential Now, Potential Final, Minus Potential Initial, Potential Final Minus Potential Initial, वर्गड़न भाई, कौन वर्गड़न, कौन जी होगा, External Force या External Agent दोवारा, जो वर्गड़न होगा, किसके दोवारा होगा, External Agent दोवारा होगा, अच्छा, अब देखे, Final Minus Initial, वर्गड़न, यहाँ वर्गड़न कितना होगा, W1, इसको प्लस मेटा दे, W1, प्लस यहाँ वर्गड़न कितना होगा, W2, अरे यहाँ वर्गड़न, W1, 0 होगा लिखेगा ना, और यहाँ वर्गड़न, अच्छा, अब देखे, Final Minus Initial is equal to, W1 कितना, 0, और यह क्या होगा, W2, W2 निकलेगा, हाँ निकलेगा, देखे, कैसे निकलेगा, W2, ध्यान दिजीएगा W2 कैसे निकलेगा, Potential Energy, Final Minus Potential Energy, Initial is equal to, W हमको निकालना है, क्या निकालना है, W, तो देखो चोटो, हम लोग फर्मुला पढ़ा है, Potential का याद करो, Potential का फर्मुला पढ़ा है, W upon Q0, याद किजिए, तो बताओ, Overdone को हम क्या लिखेंगे, बोलो, Overdone को क्या लिखेंगे, B into Q0, अरे, Potential का फर्मुला पर W by Q0, क्लास में पढ़ा चुकी है, Potential का फर्मुला पर W by Q0, तो Overdone का फर्मुला कितना है, B Q0 होगा ना, अब देखो, यहाँ कौन सा चार्ज को लिखा रहा है, Q0 को, Q2 को, तो यहाँ क्या होगा, बोलो, Q2, अब देखो, यह भी कहां से आएगा, क्योंकि यह चार्ज यहाँ पर Potential बनाएगा, सिंगल चार्ज के कारण कितना Potential होता है, 1 by 4 pi epsilon not Q by R, यार यह तो इसके कारण Energy Defined नहीं है, इसके कारण Potential तो Defined है ना, Electric Potential Energy Defined नहीं है, लेकिन Electric Potential Defined है कि नहीं, तो यह कितना Electric Potential R, तो हम इसको क्या लख सकते है, देखिए, हम लिख सकते है, what is this, यह लिख सकते है, V1, इसने Potential यहां कितना मनाया, V1, into, इसको ला रहा है, तो क्या होगा, Q2, अरे, W2 बचा रहा है, इसके देखाने, W फर्मॉरा क्या होगा, V into Q, तो V into Q, अच्छा, अब देखो, Final minus initial is equal to V1, V1 कौन मनायागा, V1, 1 लिखा है, तो Q1 मनायागा ना, इसके करने Potential क्या होता है, 1 by 4 pi epsilon 0, Q by R, Q1 by R, into, यहां कौन है, Q2, यानि बताओ, इसको क्या लेख सकते है, चोटो, इसको क्या लेख सकते है, बोलो, U, Potential Energy, अरे, Potential Energy, कैसे Defined है, Change in Potential Energy, इसको क्या लेख सकते है, Q, और यह formula क्या होगा, 1 by 4 pi epsilon 0, Q1 into Q2 by R, मतलब system of two charges के लिए, system of two charges के लिए, system of two charges के लिए, electric potential energy formula कितना होता है, 1 by 4 pi epsilon 0, Q1, Q2 by R, यह किसके लिए Defined है, 2 point charges के लिए, electric potential energy कितना होता है, 1 by 4 pi epsilon 0, Q1, Q2 by R, ठीक है, अच्छा, objective question कैसे था, jackboard में, objective question, रेकें 2018 क्या था, Q1 का value दिया था, Q2 value दिया था, R का value दिया था, निकाला था, Potential Energy, Q1 था, 2 microcolum, यह था, 1 microcolum, distance था, 1 cm, इसका value, इसका value, इसका value दिया है, बतावा energy नहीं निकलेगा, यह objective question था, 2018 में, ठीक है Thank you, फिर class होगा, अभी potential के बाद हम लोग पढ़ेंगे, capacitor, क्या पढ़ेंगे चोटो, capacitor, ठीक है, आप लोग class करते हैंगे, प्लीज, अभी Corona का time है, आप लोग घर में रहिए और class करते रहिए, अभी बाहर में ही निकलना है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, वेकिन अभ बहुत प्राब्लम है, है कि में सबके साथ इसलिए प्लीज, अभी जो पढ़ाय वरत ही रेदर उसको नॉट किजिए और उसको पढ़िए, थैंक्यू,